Hello everyone, welcome to my channel Sunny's garden में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हुए दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है हमारा amaltas. जी हाँ दोस्तों, amaltas एक जंगली पेड़ है, लेकिन इतनी सुंदर फ्लावरिंग करता है कि इसको देखते ही मन खुश हो जाता है। बहुत सुंदर फ्लावरिंग प्लांट है और भरी गर्मी में जब चारों तरफ धरती हमारी तपती रहती है, उस समय में ये गोल्डन कलर के यानी कि ब्राइट येलो कलर के फ्लावर से हमारे मन को खुश कर देता है। तो दोस्तों बात करते हैं इस प्लांट के बारे में। इसके अंदर जो फ्लावरिंग होती है उसका सीज़न होता है गर्मी, यानी कि मई जून के अंदर ये फ्लावरिंग करता है और फ्लावरिंग इतनी ज़बरदस्त होती है, एक सिंगल पत्ता इसके अंदर नज़र नहीं आता, चारों तरफ फूल ही फूल नज़र आते हैं। जब बसंत ऋतु के बाद इसके सारे पत्ते झड़ जाते हैं और फूल और पत्ते एक साथ निकलते हैं, यानी कि बंचेस में पहले इसके फ्लावर निकलते हैं और उसके बाद धीरे धीरे इसके अंदर पत्तियां निकल के आती हैं। और फ्लावर का जो लाइफ टाइम होता है ये 10 से 15 दिन तक पूरी तरह से फूल ही फूल फलते हैं। उसके बाद फूल झड़ जाते हैं और पॉलिनेशन होने के बाद इसके अंदर बनते हैं इसके फल, यानी कि फलियां। फलियां लगभग एक एक फीट तक की लंबी होती है और गुद्देदार होती है। उनके अंदर बीज होते हैं जो आयुर्वेद में बहुत ही गुणकारी ये प्लांट है। amaltas के प्लांट के फूल, पत्ते, इसकी छाल, फलियों का गूदा और बीज सारे के सारे बहुत गुणकारी है और सभी का अपना अपना महत्व है। बहुत सारी बीमारियों में, स्किन डिजीज़ में इसका इस्तेमाल किया जाता है। काढ़े के रूप में इसके पत्तों का लेप बनाकर स्किन से रिलेटेड जितनी भी समस्याएं होती हैं उन सब के निदान किया जा सकता है। और इसको गोल्डन शावर के नाम से भी जाना जाता है। वैसे तो कई नाम है इसके, लेकिन इसको amaltas इसका मुख्य नाम है और वैसे इसको गोल्डन शावर के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसके फ्लावर इस तरीके के होते हैं जैसे ऊपर से सोना बरस रहा हो, यानी कि बिल्कुल गुच्छे में झूमर की तरह ये हिलते रहते हैं, खिलते रहते हैं, बहुत सुंदर लुक देते हैं। तो दोस्तों इस प्लांट को हम अपने बाग बगीचे में, खेत में, घर में कहीं भी बहुत आसानी से लगा सकते हैं। बस इसका जो हाइट होती है वो लगभग 15 से 25 फीट तक की होती है। एक बड़ा पेड़ बनता है और साल भर हरा रहता है और बसंत ऋतु के बाद यानी कि सर्दियों के बाद जब इसके पत्ते झड़ जाते हैं तो बिल्कुल ये एक ठूंठ की तरह से यानी कि खड़ा हो जाता है, सिर्फ इसकी डंडियाँ दिखाई देती है और उसके बाद इसमें निकलते हैं बर्ड्स और बर्ड्स के साथ ही खिलते हैं इस तरीके के झूमर की तरह लटकने वाले फूल। बहुत सुंदर, बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर होते हैं। इनमें कोई गंध नहीं होती, कोई स्मेल नहीं होती, लेकिन ये दिखने में इतने सुंदर लगते हैं कि बिल्कुल आपके एक नॉर्मल से घर को भी बंगले जैसा लुक देते हैं। अगर आपके घर में जगह नहीं है तो इसको एक बड़े ड्रम के अंदर भी आप लगा सकते हो। साल में एक बार इसकी रूट प्रूनिंग करते रहें, मिट्टी चेंज करते रहें और उसके बाद देखेंगे एक बोनसाई के रूप में भी ये प्लांट तैयार हो जाता है और फिर इसमें निकलेंगे शानदार फ्लावर। तो दोस्तों ये थी amaltas से रिलेटेड एक छोटी सी वीडियो। अगर इसकी डिटेल वीडियो देखना चाहते हो, इसके आयुर्वेद में कितने गुण हैं, तो मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बताएं, मैं इसकी डिटेल वीडियो भी बना दूंगी।
वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करें और हाँ, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। Thank you.